हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई हो बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। हम लोग डेली बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं, चाहे कोई भी एग्ज़ाम देना हो आप लोगों को, आप लोगों के लिए क्लासेस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इस हम लोग डिटेल में पढ़ रहे हैं और साथ ही साथ उसमें फैक्ट्स को भी देखते रहते हैं, जिससे बड़े और छोटे एग्ज़ाम्स दोनों में मदद मिलती है। तो चलिए बच्चा लोग शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। और आज आपका पहला प्रश्न है, होम रूल लीग आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो सही है? पहला है, एनी बेसेंट ने होम रूल लीग के गठन के अपने प्रस्ताव पर कांग्रेस और मुस्लिम लीग की सहमति प्राप्त की थी। दूसरा, तिलक ने अपने होम रूल लीग के गठन के लिए कांग्रेस से किसी भी प्रकार की अनुमति प्राप्त नहीं की थी। तीसरा है, नरमपंथी कांग्रेसियों ने लीग से दूसरी दूरी बनाए रखी क्योंकि उनके राजनीतिक प्रचार और शैक्षणिक कार्यक्रम अतिवादी थे। और चौथा है कि कोई भी जो है आपका सही नहीं है। बताएंगे बच्चा लोग, कह रहा है कौन सा है जो सही है, यानी कि आपको सत्य बताना है। फटाफट उत्तर दीजिएगा, आपका क्या है जो सही हो जाएगा। और उम्मीद है कि आप लोग इसका उत्तर दे सकते हैं क्योंकि काफ़ी कुछ तो आपका मैंने क्लियर करवा ही दिया है प्रैक्टिस सेशन के दरमियान, बशर्ते आप लोग रिवीजन करके उसको लंबे समय तक अपने दिमाग में रख सकें। तो बच्चा लोग क्या हो जाएगा, याद रखेंगे आपका क्या सही है, केवल और केवल आपका दूसरा सही है। पहला कह रहा है एनी बेसेंट ने होम रूल लीग के गठन के ने अपने प्रस्ताव पर कांग्रेस और मुस्लिम लीग की सहमति प्राप्त कर ली थी। नहीं, इस पर इनको सहमति नहीं मिली थी और लंबे इंतजार करने के बाद इन्होंने सितंबर 1916 में क्या किया, अपने होम रूल लीग का गठन कर दिया था। तो याद रखिएगा इनकी लीग कब बनी है, सितंबर में, सितंबर 1916 में बनी है। जब इन्हें अनुमति या सहमति नहीं मिली तो अंततः इन्होंने क्या किया, अपने लीग का गठन कर दिया। दूसरा बिल्कुल सही है कि तिलक ने अपने होम रूल लीग के गठन के लिए कांग्रेस से किसी भी प्रकार की अनुमति प्राप्त नहीं की थी, क्योंकि इनको जो है कांग्रेस में 1916 में गरम दल वालों को शामिल तो कर लिया, लेकिन कोई शर्त नहीं थी, यानी कि इस तरह की कोई कंडीशन नहीं था, ये स्वतंत्र थे, तो इन्होंने अपने हिसाब से अपने लीग का गठन कर लिया। और ये लीग इन्होंने कब गठित किया है बच्चा, ये भी याद रखिएगा, इनका लीग जो है अप्रैल 1916 में बना है, अप्रैल 1916 में, याद रखिएगा इनका लीग पहले बना है और एनी बेसेंट का बाद में बना है। ये इंतज़ार कर रही थी कि कांग्रेस इनको मदद करेगा, सपोर्ट करेगा, मुस्लिम लीग सपोर्ट करेगा, और इस वजह से इनका लीग लेट में बना। जो तिलक हैं इन्होंने अपनी लीग का निर्माण पहले ही कर लिया था। तीसरा जो कह रहा है कि नरमपंथी कांग्रेसियों ने लीग से दूरी बनाए रखी क्योंकि उनके राजनीतिक प्रचार और शैक्षणिक कार्यक्रम अतिवादी थे। नहीं, ये गलत है।
क्योंकि आप सभी को पता है कि जो नरमपंथी कांग्रेसी हैं ये सपोर्ट कर रहे हैं, चूँकि ये चाह रहे हैं कि इसी माध्यम से उनका राजनीतिक प्रचार भी हो जाएगा और शैक्षणिक कार्यक्रम भी चल पड़ेंगे। इसी वजह से इन्होंने क्या किया है, सपोर्ट किया है, एक तरीके से कि अपनी ज़रूरत के लिए किया, लेकिन किया था। तो आपका कह रहा कौन सा सही है, केवल और केवल दूसरा सही है। पहला क्यों गलत हो गया आप सबको पता है, और तीसरा भी गलत है, ये भी आप लोगों को पता चल चुका है। अगला क्वेश्चन देखिए, सुधारवादी सिख अकाली आंदोलन के संदर्भ में कौन सा कथन है जो सही है? सुधारवादी सिख अकाली आंदोलन चलाया गया था, इसके बारे में क्या सत्य है आपको बताना है। चलिए फटाफट उत्तर दीजिएगा। पहला कह रहा है, इस आंदोलन की शुरुआत भ्रष्ट महंतों के विरुद्ध हुई थी और अंततः यह सिख समाज के सुधार आंदोलन में परिणत हो गया। दूसरा, इस आंदोलन को तीव्रता प्रदान करने में स्वर्ण मंदिर के ग्रंथियों ग्रंथियों का गदर आंदोलनकारियों और जनरल डायर के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण था। तीसरा कह रहा आंदोलनकारियों की मुख्य मांग स्वर्ण मंदिर और अकाल तख्त का प्रबंध स्थानीय भक्तों को सौंपे जाने की थी। और फिर कह रहा है कि चौथा, अच्छा आप लोगों को तो दिखा नहीं, चौथा कह रहा उपरोक्त सभी। बताएंगे बच्चा लोग क्या है जो कि आपका कह रहा कौन सा कथन है जो आपका सही है। और आपके लिए ये भी अपने आप में बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। देखते हैं आप लोग क्या करने वाले हैं। हालांकि यहाँ पे होना चाहिए था क्या है जो सही नहीं है, सही नहीं है, सही नहीं है। आपको बताना है कौन सा है जो सत्य नहीं है। आप लोग कहेंगे कि मैम घुमा देती हैं, कोई बात नहीं, कभी-कभी नहीं है सही है को लिखता ही नहीं है, क्या करें बेटी। आप लोगों का ये जो गूगल है ना, इसको हिंदी भाषा कम समझ में आती है, तो याद रखेंगे क्या है जो सत्य नहीं है आपको ये बताना है। आपके पास है तीन ऑप्शन और आपको बताना है क्या है जो आपका सत्य नहीं है। तो याद रखेंगे आपकी जो बातें लिखी हुई है ना, यहाँ पे कोई भी बात जो है वो सही नहीं है। ऑप्शन नंबर फोर आपका सही हो जाएगा कि कोई भी सही नहीं है। बच्चा लोग इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, कोई भी सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि सिख अकाली आंदोलन की जो शुरुआत हुई है वो गुरुद्वारों को भ्रष्ट महंतों के चंगुल से मुक्त कराने के लिए हुई थी। ये आपका कैसा है, भ्रष्ट महंतों को के चंगुल से इसको जो है आ, मुक्त कराने के लिए किया गया है, इसमें कोई डाउट नहीं है। मूलतः यह एक कैसा है, आंदोलन है, कैसा धार्मिक आंदोलन है। और ब्रिटिश सरकार द्वारा भ्रष्ट महंतों को संरक्षण दिए जाने के कारण यह आंदोलन क्या किया गया था, चलाया गया था। तो याद रखेंगे, कह रहा है कि इस आंदोलन की शुरुआत भ्रष्ट महंतों के विरुद्ध हुई थी और अंततः यह सिख समाज के सुधार आंदोलन से परिणत हो गया। नहीं, ये तो सही है कि इसकी जो शुरुआत है ये भ्रष्ट महंतों को हटाने के लिए हुआ था, उनको जो है वहाँ से भगाने के लिए हुआ था। लेकिन कह रहा है कि इसका जो अंत है ये कैसे हुआ, तो इसका अंत याद रखिएगा राष्ट्रीय जो स्वतंत्रता संग्राम है इससे जा कर के मिल गया था।
घुल मिल गया था। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ये सिख समाज के सुधार आंदोलन से नहीं इसका अंत होता है, बल्कि अंग्रेज़ों के खिलाफ संग्राम के साथ ये आंदोलन जो है ये मिल गया था। दूसरा जो कह रहा है कि इस आंदोलन को तीव्रता प्रदान करने में स्वर्ण मंदिर के ग्रंथियों का गदर आंदोलनकारियों और जनरल डायर के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण था। आप सभी को पता होगा कि वहाँ पे जो अमृतसर में घटना हुई है, उस घटना के को लेकर के निश्चित ही कोई भी व्यक्ति जो है वो सकारात्मक हो ही नहीं सकता। खास करके अमृतसर की घटना है, निश्चित ही वहाँ पर तो और भी ज़्यादा लोगों के मन में आक्रोश आएगा। तो आपका ये भी क्या हो गया है, गलत हो गया है। जो आपका तीसरा कह रहा है कि आंदोलनकारियों का मुख्य मांग स्वर्ण मंदिर और अकाल तख्त का प्रबंधन स्थानीय भक्तों को सौंपे जाने की थी। ये बात भी आपका सही नहीं है। रीज़न क्या है कि जो आ, मतलब वहाँ के आंदोलनकारी हैं, ये चाहते हैं कि जो स्वर्ण मंदिर है इसकी जो आ, मतलब चीज़ें हैं ये विधर्मी जो लोग हैं ऐसे लोगों को ना दिया जाए, बल्कि जो मतलब एक तरीके से कहिए कि जो जुझारू किस्म के लोग हैं, जो ईमानदार लोग हैं, ऐसे लोगों को इसके प्रबंधन का काम दे दिया जाना चाहिए। खास करके जो स्वर्ण मंदिर और अकाल तख्त का प्रबंधन है ये सिख प्रतिनिधियों को सौंपे जाने की मांग की गई थी कि जो सिख प्रतिनिधि हैं ऐसे लोगों को ये दे दिया जाए, उन्हीं के हाथ में हो। तो ये चीज़ भी याद रखिएगा बच्चा लोग, सिख प्रतिनिधियों को देने की बात की गई है, स्थानीय भक्तों को देने की बात नहीं की गई है, इसलिए आपका तीसरा गलत है। और दूसरा कह रहा है इनके प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण था, नहीं ऐसी बात नहीं है, ये गलत है। और पहला भी गलत है, क्योंकि इसका अंत जो है ये अंग्रेज़ों के खिलाफ स्वतंत्रता संग्राम के साथ घुल मिल गया था, यानी कि अंग्रेज विरोधी हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन काकोरी कांड का हिस्सा नहीं था? आसान प्रश्न है लेकिन इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार आयोग के द्वारा पूछा गया है। बताएंगे निम्नलिखित में से कौन सा काकोरी षड्यंत्र कांड के हिस्से नहीं है? आपको पता होगा ये पहला है भगत सिंह, दूसरा चंद्रशेखर आजाद, तीसरा है रोशन सिंह और चौथा है राम प्रसाद बिस्मिल। तो बताएंगे, फटाफट उत्तर देंगे, कौन है जो आपके काकोरी कांड से जुड़े हुए व्यक्ति नहीं है? और आप सभी को पता होगा काकोरी कांड जो है ये लखनऊ से सहारनपुर जाने वाले रेलवे लाइन पे जो है डाका डाला गया था, जो मतलब उस समय के एच आर ए थे इनके द्वारा किया गया था। और इसमें बहुत सारे सदस्य शामिल थे, राम प्रसाद बिस्मिल भी थे, अशफाकुल्ला खां भी थे, राजेंद्र लाहिड़ी भी थे, चंद्रशेखर आज़ाद भी थे, साथ ही स्वर्ण सिंह और रोशन सिंह नाम के दो अन्य व्यक्ति भी थे। लेकिन इसमें कौन नहीं है?
भगत सिंह नहीं है, भगत सिंह इसमें शामिल नहीं थे। और ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन आता है कि इस आ, मतलब जो है षड्यंत्र से कौन पुलिस के गिरफ्त में नहीं आया था, कौन बच निकला था। तो अशफाक उल्ला खां जो थे, और आपने देखा होगा राम प्रसाद बिस्मिल को, राजेंद्र लाहिड़ी को, और इन सबको पकड़ लिया गया था। स्वर्ण सिंह और रोशन सिंह को भी पकड़ लिया गया था, लेकिन जो चंद्रशेखर आज़ाद हैं ये इस मुकदमे से बच निकले थे या इस कांड से या पुलिस की मतलब जो है पकड़ में नहीं आए थे। इसलिए याद रखिएगा, क्वेश्चन आता है कि कौन बच निकला था। चंद्रशेखर आज़ाद यहाँ से बच निकले थे, बाकी लोगों को फांसी हो गई थी, भगत सिंह इसमें शामिल नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चलो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चंपारण सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो सही नहीं है? आपको बताना है चंपारण सत्याग्रह के बारे में क्या सत्य नहीं है। आप लोग काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं सत्याग्रह के बारे में, तो इसको सॉल्व करने में आप लोग को समस्या नहीं होना चाहिए। पहला है, चंपारण सत्याग्रह शुरू होने के पीछे तिनकठिया प्रणाली प्रमुख कारणों में से एक थी। दूसरा कह रहा है, राजेंद्र प्रसाद जेबी कृपलानी गांव का दौरा करने और किसानों के बयान दर्ज करने के लिए गांधी जी के साथ शामिल हुए। तीसरा कह रहा है, सरकार द्वारा एक जांच आयोग नियुक्त किया गया था और राजेंद्र प्रसाद इसके नामित सदस्य बनाए गए थे। आपको बताना है कि कौन सा सही नहीं है। चौथा कह रहा है कोई भी ऐसा नहीं है जो सही ना हो, यानी कि सभी सही हैं। अब आपके लिए बेहतरीन क्वेश्चन है, देखते हैं आप लोग क्या उत्तर करने वाले हैं। हालांकि काफ़ी आसान और अंडरस्टैंडिंग का है, अगर आपको याद है पिछले क्लासेस से है ये क्वेश्चन, उम्मीद है कि सही कर पाएंगे। तो बताएंगे बच्चा लोग क्या है जो सत्य नहीं है। आप सभी को पता होगा तीन बटे बीस भाग पर नील की खेती करवाते थे बगान मालिक, और इसी के विरोध में किसानों ने आंदोलन किया है। रीज़न क्या था कि जर्मनी ने उस समय सिंथेटिक यानी कि जो है कृत्रिम कलर बना लिए थे और उस कलर की वजह से हमारे यहाँ के नील का जो डिमांड है वो यूरोपीय क्षेत्रों में समाप्त हो गया था, जिसकी वजह से नील का बिल्कुल रेट कम हो गया था और नील की रेट ना मिलने से किसानों को नुकसान हो रहा था। किसान उसकी जगह कोई और फसल उगाना चाहते थे, लेकिन बगान मालिक उगाने नहीं देते थे, साथ ही बहुत ऊंचा लगान भी उनसे वसूल कर रहे थे। तो ये सब रीज़न रहा। तो इसके बारे में क्या सही नहीं है बच्चा लोग, आपको ये चीज़ें बिल्कुल पता होनी चाहिए। आपका तीसरा सत्य नहीं है, क्योंकि सरकार द्वारा एक जांच आयोग नियुक्त किया गया था और इसके सदस्य कौन नामित किए गए थे, गांधी जी को नामित किया गया था। उस आयोग के जो सदस्य हैं ये गांधी जी थे, ये बात बिल्कुल सही है। और बाकी तो आपको पता ही है कि बाकी बातें बिल्कुल सही, इसमें कोई समस्या आप लोगों को होना ही नहीं चाहिए। केवल और केवल तीसरा सत्य नहीं है, राजेंद्र प्रसाद की तरह गांधी जी जो है उनकी जगह पे होने चाहिए थे। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग औपचारिक रूप से रखी थी? कौन सा अधिवेशन है जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग औपचारिक रूप से रखी गई थी? ये तो काफ़ी आसान है, आप सभी को इसका उत्तर पता होगा कि दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था और रावी नदी के तट पर ये अधिवेशन हुआ था, जहां पे डिसाइड किया गया कि 26 जनवरी को हर साल हम लोग स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाएंगे और ये काम 26 जनवरी 1930 से शुरू कर दिया गया था और ये लाहौर अधिवेशन था। इसमें तो आप लोगों को कोई समस्या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडियन नेशनल आर्मी के जन्मदाता और संस्थापक थे। कौन है जो इंडियन नेशनल आर्मी के जन्मदाता और संस्थापक थे, आपको बताना है। पहला रास बिहारी बोस, जिन्होंने उत्तरदायी जिन्होंने इसका उत्तरदायित्व तो सुभाष चंद्र बोस को सौंपा। दूसरा मोहन सिंह, जिन्हें जापानियों ने तिरालीस हजार युद्धबंदी सौंपे थे। तीसरा सुभाष चंद्र बोस, जिन्होंने सिंगापुर और रंगून से प्रांतीय सरकार का गठन किया। चौथा कह उपरोक्त में से कोई नहीं। बताएंगे बच्चा लोग कौन है जिन्होंने इंडियन नेशनल आर्मी को जन्म दिया था या जो इंडियन नेशनल आर्मी के संस्थापक हैं। तो इसमें आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। इंडियन नेशनल आर्मी, इसी को आज़ाद हिंद फौज भी कहा जाता है और जिसकी स्थापना सितंबर 1942 में कैप्टन मोहन सिंह ने किया था, जब जापान ने भारतीय युद्धबंदियों के आ, को जो है उनको सौंप दिया था। तो याद रखेंगे, जब आपके कैप्टन मोहन सिंह हैं, इनको दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जो जापान है इन्होंने क्या किया है, सौंपा है भारतीय बहुत सारे जो है कैदियों को, जो लगभग आपके कितने हैं, लगभग तिरालीस हज़ार युद्धबंदी हैं। इनको प्राप्त करने के बाद जो आपके मोहन सिंह हैं, इन्होंने जापान में ही क्या कर दिया है, इंडियन नेशनल आर्मी को जन्म दिया है। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन रामजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक अधिनियम के संबंध में महात्मा गांधी के रुख से मेल नहीं खाता है? फटाफट उत्तर देंगे बच्चा लोग। निम्नलिखित में से कौन रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक अधिनिर्णय के संबंध में महात्मा गांधी के रुख से मेल नहीं खाता है? बहुत ही आसान, बहुत ही इम्पोर्टेंट और आप सभी को इसका उत्तर पता होगा, मुझे उम्मीद है। पहला, रैमसे मैकडोनाल्ड सांप्रदायिक अधिनिर्णय के जरिए हिंदू समाज के होने वाले विभाजन का वह विरोध कर रहे थे। दूसरा कह रहा है, वे अस्पृश्यता के उन्मूलन के पक्ष में दृढ़ता से खड़े थे। तीसरा कह रहा है, वे जाति व्यवस्था के तत्काल उन्मूलन के जोरदार पक्षकार थे। और चौथा कह रहा है, संयुक्त निर्वाचन मंडल में वंचित जातियों के लिए आरक्षण से उन्हें कोई ऐतराज़ नहीं था।
आपको बताना है कि इसमें से कौन सी बात है जो गांधी जी के रुख के बारे में सत्य नहीं है। काफ़ी आसान है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि ये रिपीटेड प्रश्न है, बस थोड़ा सा प्रकृति यानी कि नेचर बदल दिया गया है क्वेश्चन का। तो याद होगा बच्चा लोग, मैंने कहा था कि वे जाति व्यवस्था को तत्काल उन्मूलन नहीं करना चाहते हैं, बल्कि वे कह रहे हैं कि अगर उनको अलग से पृथक निर्वाचन करके मतलब दे दिया जाएगा तो वो अछूत के अछूत ही बने रहेंगे और उनको हमेशा के लिए अछूत ही मान लिया जाएगा। जो वो गांधी जी चाहते हैं लोगों की मेंटालिटी बदलना, कि उनको अस्पृश्य ना समझे बल्कि अपने समाज का हिस्सा समझे, अपने जैसा इंसान समझे, उनको रिस्पेक्ट करे, उनको भी सम्मान दे, उनको भी मतलब योग्य समझे। ये चीज़ नहीं हो पाएगा। जो आपके मतलब दलित वर्ग हैं वो उसी निर्वाचन व्यवस्था से संतुष्ट हो जाएंगे और जो उच्च वर्ण है उसकी मानसिकता वैसे की वैसी बनी रहेगी। इसीलिए गांधी जी ने कहा कि जो है ये पृथक निर्वाचन हमें नहीं मंजूर है। आरक्षण की बातें उन्होंने मान ली थी। पहला तो बिल्कुल ही सही है, दूसरा भी सही है और चौथा भी सही है। आरक्षण से उनको कोई दिक्कत नहीं था, ऐतराज़ था पृथक निर्वाचन से। अगला क्वेश्चन देखिए, बारदोली सत्याग्रह के बारे में क्या कथन है जो सही है? बारदोली सत्याग्रह के बारे में क्या सत्य है आपको ये बताना है। पहला, इस आंदोलन के दौरान वल्लभ भाई पटेल ने सरदार की उपाधि प्राप्त की। दूसरा, यह आंदोलन जनवरी 1926 में आरंभ हुआ जब औपनिवेशिक अधिकारियों ने भू राजस्व में 30% की वृद्धि करने का निर्णय लिया। तीसरा, यह आंदोलन अपने लक्ष्य को हासिल करने में सफल रहा। और चौथा, उपयुक्त सभी बातें सत्य हैं। आप बताएंगे बच्चा लोग, बारदोली सत्याग्रह भी आप लोग पढ़ चुके हैं, मैंने इसको बहुत अच्छे से आप लोग को बताया है, तो बताएंगे क्या है जो सही हो जाएगा और इसको भी सॉल्व करने में आप लोग को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। निश्चित ही बच्चा लोग याद रखेंगे, सारी बातें बिल्कुल सही हैं। आपको पता ही होगा वल्लभ भाई पटेल को यहीं पे सरदार की उपाधि मिली थी और ये आंदोलन जनवरी कब की शुरू हुई? जनवरी 1926 में आरंभ हो गई थी, जहाँ पे 30% की वृद्धि का लोग विरोध कर रहे थे और इसने लास्ट में जीत हासिल की गांधी जी की मदद से। और फिर क्या हो गया आपको पता ही है कि ये क्या हो गया था, सफल हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत विभाजन के समय निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष था? जब भारत का विभाजन हुआ उस समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? ये क्वेश्चन भी कई बार आया है और उम्मीद है कि आप लोग इसका उत्तर बहुत आसानी से दे सकते हैं। जे बी कृपलानी, सी राजगोपालाचारी, पुरुषोत्तम दास टंडन या अबुल कलाम आज़ाद। बताएंगे बच्चा लोग कौन है जो स्वतंत्रता के समय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष हैं? और ये काफ़ी आसान लेकिन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो याद रखेंगे कौन हो जाएंगे। निश्चित ही आप सभी को पता होगा कि 1947 में जब देश आज़ाद हुआ उस समय जे बी कृपलानी जो हैं ये ही आपके कांग्रेस के अध्यक्ष थे। ये चीज़ आप लोगों को बिल्कुल और बिल्कुल याद रहना चाहिए।
आगे बढ़ेंगे, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो सही है? पहला, गांधी, महात्मा गांधी दो कार्यकालों के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। दूसरा, गांधी जी ने 1924 के बेलगाम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। तीसरा, दोनों बातें सत्य हैं। चौथा, कोई भी सही नहीं है। बताएंगे बच्चा लोग क्या बात है जो कि सत्य है आपका। निश्चित ही इसमें आप लोग को कोई समस्या नहीं होना चाहिए। आप लोगों को ये सारी बातें बिल्कुल पता होगा, ये नॉर्मल सी बातें हैं जो सभी बच्चों को पता रहती हैं। तो निश्चित ही बच्चा लोग याद रखेंगे आपका केवल और केवल दूसरा सही है, जो कि महात्मा गांधी दो बार दो कार्यकाल के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं निर्वाचित हुए हैं। एक ही बार उन्होंने 1924 में बेलगाम की अधिवेशन की अध्यक्षता की है जो कर्नाटक में पड़ता है। ये बात तो बिल्कुल सही है। हालांकि 1934 के बाद गांधी जी ने कांग्रेस की सदस्यता भी छोड़ दी थी और वो रचनात्मक कार्यों में लग गए थे, इसलिए आपका केवल और केवल दूसरा सही है। गांधी जी जब अध्यक्ष बने तो उन्होंने बहुत सारा काम भी किया था, जैसे कांग्रेस में आम लोगों को भी, साधारण लोगों को भी शामिल करने का प्रयास किया इन्होंने, साथ ही बहुत सारे अन्य जो है वो सुधार करने का प्रयास किया था। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी द्वारा अभिव्यक्त स्वराज के सही अर्थ के संदर्भ में कौन सा कथन है जो सही है? महात्मा गांधी का जो स्वराज है इसके बारे में क्या सत्य है आपको ये बताना है। पहला, स्वराज घनिष्ठ रूप से अहिंसा और सत्याग्रह से जुड़ा हुआ है। दूसरा, स्वराज के दो अर्थ हैं, एक राजनीतिक और दूसरा राजनीतिक दायरे से परे। तीसरा, स्वराज को अधिग्रहित करने के लिए समय और धैर्य की आवश्यकता होती है। और चौथा कह रहा है कि सभी बातें सही हैं। आप बताएंगे गांधी जी के स्वराज का क्या अर्थ था, गांधी जी के हिसाब से स्वराज किसे कहते हैं, और आप सभी को बहुत आसानी से उत्तर मिल जाएगा क्योंकि उनकी सोच काफ़ी हद तक, हम्म, समझ में आता है, काफ़ी नरम और उदार विचारधारा के हैं। तो ये सारी बातें आपकी बिल्कुल सही है बच्चा लोग। उन्होंने कहा कि अहिंसा और सत्याग्रह के मार्ग पे चल के स्वराज मिलेगा, और ये राजनीतिक भी हो सकता है और राजनीति से परे भी हो, हो सकता है, और ये धैर्य से और टाइम लगता है, स्वराज इतनी आसानी से इतनी जल्दी नहीं मिलता। नेक्स्ट देखिए, आरंभिक वर्षों में गांधी पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव था? शुरुआती दौर में गांधी पर किसका प्रभाव था आपको ये बताना है। पहला है प्रणामी पंथ, दूसरा है थियोसोफिस्ट, तीसरा है दोनों और चौथा है कोई नहीं। बताएंगे बच्चा लोग आरंभिक वर्षों में गांधी पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव रहा, आपको उत्तर देना है किसका प्रभाव पड़ा। निश्चित ही आपके लिए क्वेश्चन नया हो सकता है, लेकिन याद रखिएगा आपका जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है ये बिल्कुल सही है।
प्रणामी पंथ का मतलब या पंथ का मतलब होता है ऐसा संप्रदाय जो दो धर्म हिंदू और इस्लाम धर्म के संगम से बना हो, जो धर्म हिंदू और इस्लाम दोनों की अच्छी चीज़ों को एक्सेप्ट करे, ऐसे संप्रदाय को प्रणामी संप्रदाय कहा जाता था। और महात्मा गांधी का जन्म प्रणामी परिवार में ही हुआ था और ये विचारधारा उन्हें बचपन से या विरासत में ही मिली है कि जो अलग-अलग धर्मों के प्रति विचार अच्छे रखती है। गांधी जी जो है ये कहते हैं कि मंदिर में पुजारी कुरान पढ़ रहा है या गीता पढ़ रहा है, इससे मतलब नहीं है, मतलब ये है कि मंदिर में ईश्वर की आराधना हो रही है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखिए, भारत से बाहर सक्रिय रहे क्रांतिकारी संगठनों के संदर्भ में निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा है जो सही नहीं है? भारत से बाहर जो क्रांतिकारी तत्व या संगठन सक्रिय हैं इनके बारे में क्या सत्य नहीं है, आपको ये बताना है। पहला है इंडियन होम रूल सोसाइटी और लंदन में इंडिया हाउस का गठन श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा किया गया। दूसरा कह रहा है अमेरिका हिंद एसोसिएशन साप्ताहिक अखबार गदर का प्रकाशन करता था। तीसरा कह रहा है सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय सेना के संस्थापक थे। और चौथा कह रहा है कि कोई भी गलत नहीं है, यानी कि सभी सही हैं। आपको बताना है बच्चा लोग क्या है जो आपका सत्य नहीं है, और ये भी आपके लिए बेहतरीन क्वेश्चन है। देखते हैं आप लोग सही उत्तर तक पहुंच पाते हैं या नहीं पहुंच पाते हैं। तो याद रखेंगे 1913 में हिंदू एसोसिएशन की स्थापना सोहन सिंह भाकना ने किया था। और ये कैसा है, एक साप्ताहिक इन्होंने पत्र भी प्रकाशित किया था जिसका नाम गदर था। ये सारी बातें हमने कर लिया है। और इंडियन होम रूल सोसाइटी और लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना श्यामजी कृष्ण वर्मा ने किया था, ये बात आप सभी को पता होगा। तो पहला दूसरा दोनों सही है कि India house home rule society की स्थापना लंदन में किया गया था श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा। अमेरिका हिंद एसोसिएशन साप्ताहिक अखबार गदर का प्रकाशन करता था, ये भी सही है। लेकिन तीसरा ऑप्शन आपका सत्य नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कह रहा है कि सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय सेना के संस्थापक हैं। भारतीय राष्ट्रीय सेना के संस्थापक जो हैं वो कौन हैं? कैप्टन मोहन सिंह हैं, जिसको आज़ाद हिंद फौज भी कहा जाता है। और इसकी स्थापना करने के बाद उन्नीस सौ तिरालीस में सुभाष चंद्र बोस को इसका जो प्रधान सेनापति है वो बनाया गया था। इसलिए स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने नहीं किया है, बल्कि किसने किया है? कैप्टन मोहन सिंह ने किया है। बच्चा लोग उन्नीस सौ तिरालीस से इसका जो कार्यभार है ये आपके जो सुभाष चंद्र बोस हैं इनको मिल गई थी, इसलिए आपका तीसरा सही नहीं है, बाकी दोनों बातें सही हैं।
हंटर कमीशन का गठन किया गया था। हंटर कमीशन किस लिए बनाया गया था, आप सभी को इसका उत्तर पता होगा। और इस हंटर कमीशन का मतलब है कि उन्नीस सौ उन्नीस बीस वाले हंटर कमेटी की बात हो रही है, उन्नीस सौ उन्नीस बीस, क्योंकि इतिहास में दो हंटर कमीशन आए हैं। ये उन्नीस सौ उन्नीस बीस की बात हो रही है। पहला कह रहा है प्राथमिक शिक्षा की स्थिति की जांच और पड़ताल करने के लिए, दूसरा कह रहा है भावी संवैधानिक विकास की जांच पड़ताल करने के लिए, तीसरा कह रहा है न्यायिक प्रक्रिया में सुधार की जांच पड़ताल करने के लिए, चौथा कह रहा है जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच पड़ताल करने के लिए। तो बताएं ये बच्चा लोग, हंटर कमिसी कमेटी जिसकी स्थापना 1919 और 20 में किया गया है, ये किस लिए किया गया था, क्यों बनाया गया था, आप सभी को ये चीज़ बिल्कुल पता होगा। बेहतरीन प्रश्न है, निश्चित ही आप सभी जानते हैं कि आपके जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जो ऐतिहासिक घटना प्रसिद्ध है, इसी की जांच के लिए कमेटी बनाई गई थी और इस जो है जांच ने एक तरीके से कहीं निष्पक्ष रिपोर्ट नहीं दिया था, बल्कि वहाँ पे इन्होंने भेदभाव किया और अंग्रेज़ों के पक्ष में ही रिपोर्ट को दिया था। तो यह आप सभी को पता है, दो हंटर कमेटी आई है, एक आया अठारह सौ बयासी में रिपन के टाइम में जो प्राथमिक शिक्षा को लेके था। नेक्स्ट देखिए, ये क्वेश्चन आपके लिए नया हो सकता है, इसलिए ध्यान से देखिएगा। सेब्रेस, सेब्रेस की जो संधि है के प्रकाशन के फलस्वरूप निम्नलिखित में से कौन सी घटना हुई? सेब्रेस की संधि के प्रकाशन के फलस्वरूप कौन सी घटना हुई थी? पहला कह रहा है असहयोग आंदोलन, दूसरा कह रहा है सविनय अवज्ञा आंदोलन, तीसरा कह रहा है व्यक्तिगत सत्याग्रह और चौथा कह रहा है भारत छोड़ो आंदोलन। बताएंगे बच्चा लोग कौन सी बात है जो आपकी सही हो जाएगी। निश्चित ही याद रखेगा, 17 मई 1920 को सेब्रेस की संधि जो है ये प्रकाश में आई थी, जिसके तहत जो मुस्लिम नेता हैं इन्होंने मदद करने का जो है सोचा है कांग्रेसियों का, और कांग्रेसियों के साथ मिल करके इन्होंने खिलाफत आंदोलन शुरू किया था। और उस समय जो एक आंदोलन और चल रहा था वो था असहयोग आंदोलन, यानी कि असहयोग अपनाने का जो सुझाव है ये गांधी जी ने इन लोगों को दिया था। और उसी समय असहयोग आंदोलन और खिलाफत कमेटी बना करके खिलाफत आंदोलन शुरू किया गया था। और ये सेब्रेस की संधि आप सभी को पता होगा अंग्रेजों से जुड़ा हुआ है और ये प्रथम विश्व युद्ध के दौरान की बात है। तो ये क्या हो जाएगा बच्चा लोग, असहयोग आंदोलन हो जाएगा। इसके बाद जो है फलस्वरूप असहयोग आंदोलन शुरू हुआ और इसी के पैरेलल या साथ साथ आप सभी को पता होगा खिलाफत आंदोलन भी शुरू किया गया था मुस्लिम लीग के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से राजनीतिक दलों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पे राजनीतिक दल दिए हुए हैं, आपको बताना इसमें से कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है। पहला कह रहा है स्वराज पार्टी, क्या इसके संस्थापक राजेंद्र प्रसाद हैं? दूसरा कह रहा है अखिल भारतीय हिंदू महासभा, क्या इसके संस्थापक जो है वी डी सावरकर हैं? तीसरा कह रहा है यूनियनिस्ट पार्टी, क्या इसके संस्थापक फजल, फजल ए हुसैन हैं? आप बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है। और ये भी आपके लिए आसान है, निश्चित ही ये सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं आप लोग, तो आप लोगों को बिल्कुल भी समस्या नहीं होना चाहिए कि कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है। आप सभी को पता होगा कि जो स्वराज पार्टी है इसको परिवर्तनवादियों ने जो है स्थापित किया था और परिवर्तनवादियों में मैंने आप लोगों से बताया था सी आर दास थे, बल विट्ठल भाई पटेल थे, इसके अलावा आप देखेंगे मोतीलाल नेहरू, हकीम अजमल खान, ये सारे लोग थे। लेकिन क्या इसमें राजेंद्र प्रसाद थे? तो निश्चित ही आप सभी को पता होगा कि नहीं, ये राजेंद्र प्रसाद का नहीं है, इसमें राजेंद्र प्रसाद शामिल नहीं है। और इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो कौन सा है जो कि आपका सही सुमेलित नहीं है, तो आपका केवल और केवल पहला जो है ये सही सुमेलित नहीं है। क्योंकि आपको पता रहे कि राजेंद्र प्रसाद हो गए या सी राजगोपालाचारी हो गए, वल्लभ भाई पटेल हो गए, ये सब नो चेंजर थे, गैर परिवर्तनवादी थे, परिवर्तन का विरोध कर रहे थे, इसलिए क्या होंगे, स्वराजी नहीं होंगे। अखिल भारतीय हिंदू महासभा जो है इसके संस्थापक बी डी सावरकर हैं। अखिल भारतीय हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में किया गया था, मैंने आप लोगों को बताया था। और इसका जो गठन है ये मुस्लिम लीग की प्रतिक्रियावादी जो स्वरूप है उसी की वजह से किया गया था, तो ये आप याद रखेंगे। और आपका यूनियनिस्ट पार्टी ये भी आपका बिल्कुल इम्पोर्टेंट है, ये आप मैंने बताया था कि इससे सिकंदर हयात जो हैं ये जुड़े हुए हैं और इसी से आपके जुड़े हुए हैं फजल ए हुसैन। तो आपका पहला और पहला सही नहीं है, बाकी दूसरा तीसरा बिल्कुल सही है। नौसैनिक विद्रोह निम्नलिखित में से किस जहाज से शुरू हुआ था? किस जहाज से शुरू हुआ था? आपको जहाज का नाम बताना है, ये भी इम्पोर्टेंट है। नौसैनिक विद्रोह किस जहाज से शुरू हुआ था? पहला कह रहा है H M I S Bombay, दूसरा कह रहा है H M I S Rajput, तीसरा कह रहा है H M I S Deccan, चौथा कह रहा है H M I S Talwar. बताएंगे बच्चा लोग, आप सभी को पता होगा 18 फरवरी 1946 को नौसैनिक विद्रोह शुरू हो गया था। नौसैनिक विद्रोह क्यों हुआ था, हमने इस बारे में पहले भी बात कर लिया है कि अच्छा खाना नहीं था, वेतन अच्छा नहीं था, पदोन्नति नहीं होती थी, भेदभाव होता था, नस्लीय चीज़ें देखने को मिलती थी। और इसके अलावा उस समय एक सेना की मतलब व्यक्ति की गिरफ्तारी भी थी और इसलिए ये लोग क्या कर रहे थे, हड़ताल करके बैठ गए थे या कहीं विद्रोह कर दिया था। और ये विद्रोह जिस नाव के सैनिकों ने किया था वो कौन सा था, तलवार।
याद रखिएगा एच एम आई एस तलवार के सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था, जिसको बाद में 23 फरवरी 1946 को आत्मसमर्पण करना पड़ गया था। याद रखेंगे बच्चा लोग, 18 फरवरी 1946 की घटना है। क्रम लगाने के लिए कभी-कभी एक ही साल की कई घटनाएं दे देता है, इस वजह से आपको मंथ भी पता रहे। तो याद रखिएगा ये 18 फरवरी की घटना है जब नौ सैनिक विद्रोह हुआ था, जहाँ पे पटेल और नेहरू ने सैनिकों का आत्मसमर्पण करवा दिया था। नेक्स्ट देखिए, भारत इतिहास के संदर्भ में डिक्की बर्ड प्लान संबंधित है। डिक्की बर्ड प्लान किससे संबंधित है भारतीय इतिहास में? और ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हो सकता है नया हो। पहला है सांप्रदायिक पंचाट से, दूसरा है भारत विभाजन से, तीसरा है प्रथम विश्व युद्ध में भारत की सहभागिता से, और चौथा है स्वतंत्र भारत की आर्थिक योजना से। बताएंगे भारत इतिहास के संदर्भ में डिक्की बर्ड प्लान किससे संबंधित है, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो आपका डिक्की बर्ड प्लान है ये 3 जून को लाया गया है और इसी को माउंटबेटन प्लान भी कहा जाता है। तो निश्चित ही आप समझ में आ गया होगा माउंटबेटन प्लान या डिक्की बर्ड प्लान क्यों लाया गया है। आप सभी को इसमें कोई दिक्कत अब नहीं होना चाहिए। निश्चित ही क्या किया गया था, भारत का विभाजन करने के लिए प्लान बनाया गया है। भारत विभाजन से जुड़ा हुआ है, चाहे इसको डिक्की बर्ड प्लान कहिए या आप इसको माउंटबेटन योजना भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जिन्ना के 14 सूत्रीय फार्मूले में निम्नलिखित में से कौन सी बातें शामिल थीं? कौन सी बात है जो जिन्ना के 14 सूत्रीय मांग में शामिल है? पहला कह रहा है मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल, दूसरा कह रहा है मुसलमानों की आबादी पर ध्यान दिए बिना उनके लिए आर-, आरक्षण का जो है सुनिश्चित प्रतिशत, और चौथा कह रहा है अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास, और चौथा कह रहा है कि सभी बातें सही हैं। आपको बताना है बच्चा लोग कि जिन्ना के 14 सूत्रीय जो फार्मूला है इसके बारे में क्या सही है, क्या शामिल था उनके फार्मूले में, आपको ये बताना है। फटाफट उत्तर दीजिएगा। और ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी को पता होगा कि जो मोतीलाल नेहरू हैं उनकी जो रिपोर्ट आई थी, नेहरू रिपोर्ट, उसी के विरोध में जिन्ना ने 14 सूत्रीय मांग रखी थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल स्थापित होना चाहिए। साथ ही इन्होंने कहा था कि मुस्लिम बहुसंख्यक प्रांतों का निर्माण होना चाहिए। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा था कि मुसलमानों के लिए सभी सेवाओं में आरक्षण होना चाहिए। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा कि जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण भी मिलना चाहिए और प्रांतों की सभी जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो मतलब जो है किसके पास होना चाहिए, प्रांतों, प्रांतों में होना चाहिए। तो अवशिष्ट शक्तियाँ किसके पास होना चाहिए? तो याद रखिएगा, इन्होंने कहा प्रांतों के पास होना चाहिए, इसलिए गलत हो गया। इन्होंने कहा था कि मुसलमानों की आबादी के आधार पर ही आरक्षण उनको उपलब्ध कराना है। और आपका पहला तो सही है, पृथक निर्वाचन की बात उन्होंने किया था। यहाँ पे कह रहा आबादी को ध्यान दिए बिना, ऐसा नहीं है। उन्होंने कहा था मुसलमानों के आबादी के आधार पर उनको क्या देना है, आरक्षण प्रदान करना है, यानी कि बहुसंख्यक प्रांतों का निर्माण भी करना है और उनकी आबादी के आधार पर अनुपात में उनको आरक्षण भी देना है। तो इसलिए आपका पहला केवल सही है, बाकी बातें सही नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने के तत्कालिक कारण थे? कौन सा कारण था जो उस समय भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने का तात्कालिक कारण था? पहला, अगस्त प्रस्ताव की असफलता। दूसरा कह रहा है बढ़ती कीमतों के कारण लोक सम्मत असंतुष्टि। तीसरा कह रहा है दोनों बातें सही हैं और चौथा कह रहा है कोई भी सही नहीं है। आप बताएंगे बच्चा लोग, भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने का तात्कालिक रीज़न क्या था? और ये भी अपने आप में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, सभी को पता होगा कि जो भारत छोड़ो आंदोलन है ये 1942 में शुरू किया गया है, जब क्रिप्स मिशन जो है ये असफल हो गया। क्रिप्स की जो बातें हैं वो हमारी समझ में नहीं आई, तो इसको आ, क्या कर दिया गया, हम लोगों ने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया है। और शुरू क्यों किया? क्योंकि जो खाने पीने की चीज़ें चीज़ें थी इसमें बेतहाशा वृद्धि हो गई, जैसे नमक हो गया, चावल हो गया, इनके जो दाम है वो तेज़ी से बढ़े। साथ ही उस समय भारत पर जापानियों के आक्रमण का खतरा भी बढ़ गया था, ये भी एक बहुत बड़ा डर था। इसके अलावा बात करेंगे तो उस समय जो दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्र है, यहाँ पे भारतीय लोगों के साथ अंग्रेज़ बहुत ज़्यादा दुर्व्यवहार कर रहे थे, उनका उत्पीड़न भी कर रहे थे। ये भी एक रीज़न था जो है आंदोलन शुरू करने का। और साथ ही वहाँ के जो भारतीय थे उनसे वो जगह खाली भी कराया जा रहा था। तो यहाँ पे अगस्त प्रस्ताव का असफल होना नहीं है, बल्कि क्रिप्स मिशन के असफल होने की वजह से ये चलाया गया था। तो क्रिप्स के आप देखेंगे असफल की वजह से हुआ, असफलता की वजह से हुआ है, अगस्त प्रस्ताव का नहीं, क्योंकि ये घटना और पहले का है। दूसरा बिल्कुल सही है, बढ़ती कीमतें हैं, दक्षिण पूर्व एशिया में भारतीयों के साथ दुर्व्यवहार और उन, उनको वहाँ से भगाया जाना है, ये सारी चीज़ें जिम्मेदार हैं, लेकिन आपका पहला नहीं है। निम्नलिखित में से देखिए बातें आपको ये पढ़ना है और फिर बताना है ये सारी बातें किसके बारे में किया गया है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह व्यक्तित्व के आ, किस व्यक्तित्व के बारे में बात हो रही है? कह रहा है उन्होंने ब्रिटिश सरकार ने आ, उन्होंने ब्रिटिश सरकार से नाइटहुड की उपाधि प्राप्त की। दूसरा, उन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। फिर कह रहा है कि गिरफ्तार मतलब जो है वह आज़ाद हिंद फौज में गिरफ्तार गिरफ्तार सिपाहियों के बचाव के लिए प्रयासरत वकीलों में से एक थे। आप बताएंगे ये बातें किसके बारे में हो रही हैं? Bhula Bhai Desai, Kailash Nath Katju, doctor B R Ambedkar या तेज बहादुर सप्रू। फटाफट उत्तर देंगे बच्चा लोग, किसके बारे में बात हो रही, कौन से व्यक्तित्व हैं। आप लोगों को इसमें से एक भी पॉइंट अगर याद होगा तो बहुत आसानी से बता सकते हैं आप लोग। ये नाइटहुड की उपाधि किसने वापस किया है। फिर आपने देखा आज़ाद हिंद फौज में वो सैनिकों को आज़ाद कराने के लिए वकील की वर्दी पहनकर जो है वकालत भी करते हैं और गोलमेज सम्मेलन में ये शामिल भी होते हैं। तो याद रखिएगा कौन हो जाएंगे, तो ये है ऑप्शन नंबर फोर, तेज बहादुर सप्रू की बात हो रही है यहाँ पर। ये चीज़ें आप लोगों को बिल्कुल याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के नरम दल संबंधी नेताओं में शामिल नहीं थे? पहला सुरेंद्र नाथ बनर्जी, दूसरा गोपाल कृष्ण गोखले, तीसरा कृष्ण कुमार मित्र और चौथा बिपिन चंद्र पाल। बताएंगे बच्चा लोग कौन है जो आपके नरम दल के नेता नहीं है। बहुत आसान है, इसको तो आप लोग बिल्कुल एक सेकंड में बता सकते हैं। आप सभी को पता होगा कि कौन है जो नरम दल के नहीं है, यानी कि वो गरम दल के हैं या उनको उग्रवादी कहेंगे। तो सभी को पता है लाल बाल पाल, यानी कि बिपिन चंद्र पाल जो है ये नरम दल के नहीं है बल्कि गरम दल के हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में स्वतंत्रता आंदोलन की घटनाओं का सही क्रम है? ए में है रॉलेट एक्ट, सूरत विद्रोह, नौसैनिक विद्रोह और पूना पैक्ट। बी में है सूरत विद्रोह, रॉलेट एक्ट, पूना पैक्ट और नौसैनिक विद्रोह। सी में है रॉलेट एक्ट, सूरत विद्रोह, पूना पैक्ट और नौसैनिक विद्रोह। चौथा है आपका सूरत विद्रोह, पूना पैक्ट, रॉलेट एक्ट और नौसैनिक विद्रोह। तो बताएंगे बच्चा लोग, बहुत आसान है, कोई दम ही नहीं है, सभी को पता है इसका उत्तर। सूरत आप पता है कि 1907 की घटना है, रॉलेट एक्ट पता है 1919 की घटना है, पूना पैक्ट पता है कि 1932 की घटना है, नौसैनिक अभी मैंने बताया 1946 की घटना है। तो इस तरह से आपका क्या हो गया है ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। अब आप लोगों को इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करने में दिक्कत नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में मतलब आपको बताना है रानी गाइडिनलियू के बारे में क्या सही है। रानी गाइडिनलियू के बारे में क्या सत्य है? वह वैष्णववाद की प्रबल समर्थक थी। दूसरा, उन्होंने रानी की उपाधि उन्हें रानी की उपाधि पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा दी गई। तीसरा, दोनों बातें सही हैं और चौथा कोई भी सही नहीं है। आप बताएंगे बच्चा लोग क्या है जो सही है आ, रानी गाइडिनलियू के बारे में? मैंने आपको बताया ही था, इनका जन्म 1915 में मणिपुर में हुआ था। याद रखिएगा मणिपुर की है ये, कभी नागालैंड अगर मैंने बोल दिया हो तो ध्यान मत दीजिएगा। मणिपुर में इनका जन्म हुआ था और इनको गाइडिनलियू की उपाधि नेहरू ने दिया था, आप लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। तो ये दोनों बातें बिल्कुल इसमें से आपका केवल और केवल दूसरा सही है, पहला सही नहीं है। क्योंकि दक्षिण में जनजातियां हैं, जनजातियों का अपना ही कल्चर है, अपनी ही संस्कृति, अपना ही धर्म है, अपना ही तरीका है। यहाँ पे वैष्णववाद का प्रचार प्रसार नहीं है उतना और ये इस तरह के किसी भी उससे नहीं जुड़ी हैं। तो आपका पहला सही नहीं है, केवल और केवल आपका दूसरा सही है।
नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा है जो सही है? पहला कह रहा तिलक द्वारा स्थापित होम रूल लीग सांप्रदायिक विचारधारा पर आधारित थी। दूसरा कह रहा एनी बेसेंट ने 1916 में कांग्रेस के ऐतिहासिक लखनऊ सत्र की अध्यक्षता की। तीसरा कह रहा 1970 की मान मानदेय की घोषणा ने अप्रत्यक्ष रूप से होम रूल या आपके स्वशासन के मांग का समर्थन किया। यहाँ पे होगा मांटेस्क्यू घोषणा पत्र। तो बताएंगे बच्चा लोग क्या है जो आपका सत्य हो जाएगा, फटाफट उत्तर दीजिएगा। आपको सत्य बताना है, इसमें से कौन सी बात है जो आपकी सही है, आपको वही बताना है। तो याद रखेंगे क्या है जो आपका सही है, केवल और केवल आपका तीसरा सही है। 1917 में मांटेस्क्यू घोषणा पत्र ने अप्रत्यक्ष रूप से होम रूल या स्वशासन की मांग को समर्थन किया था, ये बात सही है। पहला क्यों गलत है? क्योंकि ये सांप्रदायिकता विचार वाले नहीं हैं, बल्कि सभी को जो है प्रश्रय देते हैं, सभी के चीज़ों को सपोर्ट करते हैं, इसलिए गलत हो गया। दूसरा गलत है क्योंकि 1916 में जो लखनऊ का ऐतिहासिक सत्र था, इसको मैंने बताया था आपको जो है चरण मजूमदार ने जो है इसको देखा था। ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि अंबिका चरण मजूमदार ने कौन से अधिवेशन की अध्यक्षता की है? लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता 1916 में किसने किया था? अंबिका चरण मजूमदार ने किया है। एनी बेसेंट ने जो एक अधिवेशन पहली बार अध्यक्षता की है वो 1917 का है, जो कि कोलकाता में हुआ था। तो आपका केवल और केवल तीसरा सही है, बाकी आपका पहला दूसरा बिल्कुल भी सत्य नहीं है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा है जो सत्य है? पहला, मोतीलाल नेहरू ने विधान परिषद की समाप्ति या सुधार का विचार प्रस्तुत किया। दूसरा, Lala Hardayal All India Trade Union Congress के पहले अध्यक्ष थे। तीसरा, चटगांव विद्रोह का नेतृत्व चंद्रशेखर आज़ाद ने किया। और चौथा कह रहा है कि सभी बातें सही हैं। आपको बताना है क्या है जो सत्य है। फटाफट उत्तर दीजिएगा बच्चा लोग, आप लोग को दिक्कत नहीं होना चाहिए। काफ़ी कुछ आप लोगों का मैं सॉल्व करवा चुकी हूँ, तो रिवीजन करते रहिएगा, अन्यथा कन्फ्यूज़न होगा। तो आपको इसमें तो बिल्कुल भी कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। क्या है जो आपका सही है आपको वो बताना है, तो यहाँ पे आप लोग को दिक्कत नहीं होना चाहिए। आपका केवल और केवल पहला सही है। मोतीलाल नेहरू ने विधान परिषद की समाप्ति या सुधार का विचार प्रस्तुत किया था, ये बात तो आपका बिल्कुल सही है। ये आप जानते हैं कि मोतीलाल नेहरू जो हैं और सी आर दास, इन्होंने ही तो स्थापित किया है जो है पार्टी, और उसी पार्टी के तहत ये लोग क्या कर रहे हैं, विधान परिषदों में जा रहे हैं। तो ये आपका पहला बिल्कुल सही है। दूसरा क्यों गलत है? लाला हरदयाल तो गदर वाले हैं जो कि अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में हैं। All India Trade Union Congress के पहले अध्यक्ष जो हैं ये लाला लाजपत राय हैं, याद रखिएगा कौन है, लाला लाजपत राय हैं। लाला लाजपत राय ने पहला जो अधिवेशन हुआ है ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन का, इसकी अध्यक्षता किया है, जो कि 1920 में बम्बई में हुआ था। याद रखिएगा 1920 में बम्बई की अध्यक्षता लाला लाजपत राय कर रहे हैं। और तीसरा सभी को पता है चटगांव विद्रोह नेतृत्व चंद्रशेखर आज़ाद नहीं कर रहे हैं, नेतृत्व तो आपके कौन कर रहे हैं, इम्पॉर्टेंट है, ये बात भी आपको याद रखना है। पहले ही आप लोग पढ़ चुके हैं कि चटगांव शस्त्रागार का जो नेतृत्व है ये आ, कौन करेंगे। निश्चित ही चंद्रशेखर तो उसमें आ, जो है बैक में है, जो वहाँ पे मेन रोल में है उसमें आपके आ, जो है आ, आ, क्या कहते हैं, अब याद ही नाम नहीं आ रहा है, अशफाकुल्ला खां थे, सॉरी क्या नहीं, अशफाकुल्ला खां नहीं है बल्कि सूर्य सेन है, जिनको मास्टर दा कहा जाता है। तो इस वजह से क्या हो गया, ये गलत हो गया। अशफाकुल्ला खां तो काकोरी कांड से जुड़े हुए हैं, जब सोचने लगे तो नाम भी याद नहीं आता। तो चटगांव शस्त्रागार का जो विद्रोह का नेतृत्व कर रहे हैं, यहाँ पे चंद्रशेखर आज़ाद का कहीं नामो निशान नहीं है। यहाँ पे मास्टर दा हैं जिनको सूर्यसेन कहा जाता है और उन्हीं के शिष्य लोगों ने इतने बड़े काम को अंजाम दिया है। काकोरी कांड में आपके चंद्रशेखर आज़ाद भी हैं, अशफाकुल्ला खां भी हैं, रोशन सिंह भी हैं, राजेंद्र लाहिड़ी भी हैं, ये सारे लोग हैं बच्चा लोग। तो याद रखिएगा, देखिए आप लोग को पढ़ाते पढ़ाते मेरा भी दिमाग घूम जाता है। आपका केवल और केवल पहला सही है, बाकी बातें सत्य नहीं है। क्यों सत्य नहीं है मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, बशर्ते आप लोग याद कर लें। इतना ज़्यादा बार बार रिवीजन हो रहा है तो निश्चित ही याद हो जाना चाहिए। देखिए नेक्स्ट, दिसंबर 1916 के लखनऊ समझौते के बारे में कौन सा कथन है जो सही है? पहला, इस समझौते ने कांग्रेस के नरमपंथियों और चरमपंथियों दलों के बीच उभरे मतभेद को दूर करने में मदद दी। दूसरा, इस समझौते ने कांग्रेस ने इस समझौते में कांग्रेस ने मुस्लिम के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की योजना को सहमति दे दी। तीसरा कह रहा दोनों बातें सही हैं और चौथा कह रहा कोई भी सत्य नहीं है। आप बताएंगे बच्चा लोग, बहुत आसान है, कॉन्सेप्ट आधारित है, पढ़ चुके हैं, रिपीटेड प्रश्न है तो इसमें दिक्कत नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सही है, दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। इस समझौते में कांग्रेस नरमपंथी और चरमपंथियों का मेल हो गया था, मतलब मिल गए थे। यहाँ पे कांग्रेस में नरम गरम भी मिल रहे हैं, साथ ही मुस्लिम लीग भी मिल रही है। और समझौते पे, किस समझौते पे कि कांग्रेस मुस्लिम लीग के पृथक निर्वाचन मंडल की योजना को सहमति प्रदान करेगी। कांग्रेस ने सहमति प्रदान कर दी और मुस्लिम लीग ने साथ देने के लिए अपने आप को तैयार कर लिया। तो दोनों बातें बिल्कुल सही हो गई। नेक्स्ट देखिए, ट्रेड यूनियन अधिनियम 1926 के संदर्भ में कौन सा कथन है जो सही है? ट्रेड यूनियन अधिनियम 1926 के बारे में क्या सत्य है आपको ये बताना है। पहला है, इसने श्रम संघवाद के सभी रूपों को गैर कानूनी घोषित किया। दूसरा, इसी अधिनियम के आधार पर मेरठ षड्यंत्र मामले में गिरफ्तारी की गई। तीसरा, दोनों बातें सही हैं। और चौथा, कोई भी सही नहीं है। आप बताएंगे बच्चा लोग क्या है जो ट्रेड यूनियन अधिनियम 1926 के बारे में सत्य है, आपको बताना है क्या है जो सही हो जाएगा। और यहाँ पे भी आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज होंगे, पक्का आप लोगों को समस्या होने वाला है। तो क्या हो जाएगा जो आपका सही हो जाएगा, आपको ये बताना है। तो यहाँ पे आपने सुना होगा, कह रहा है इसमें श्रम संघवाद के सभी रूपों को गैर कानूनी घोषित किया गया था। तो क्या ये बात सही है? कह रहा है इसी अधिनियम के आधार पर मेरठ षड्यंत्र मामले में गिरफ्तारी हुई थी। नहीं, यहाँ पे लिखी हुई दोनों बात जो है ये आपका सही नहीं है। रीज़न क्या है, क्यों सत्य नहीं है, तो आप ये भी जान लीजिए। याद रखेंगे कि आपका जो व्यापार संघ है कि ग-, इन गतिविधियों को नागरिकों एवं जो आपराधिक गतिविधियां हैं इनको इस परिधि से बाहर माना गया, किंतु उनकी जो राजनीतिक गतिविधियां हैं इसके लिए कुछ सीमाएं तय की गई थी। यहाँ पे जो कह रहा है ना कि श्रम संघवाद के सभी रूपों को गैर कानूनी घोषित किया गया, सभी रूपों को गैर कानूनी घोषित नहीं किया गया है, बल्कि ऐसी गतिविधियों को, आपराधिक गतिविधियों को जो है इसकी परिधि में माना गया है। यानी कि जिससे कि एक तरीके से कहेंगे कि आ, मतलब जो आपकी ट्रेड यूनियन है, अगर इसमें लोग, जो लोग मतलब इसमें शामिल हैं, जो व्यापार संघ हैं, इनकी जो गतिविधियां, इनके अगर जो नागरिक हैं ये आपराधिक गतिविधियों की परिधि में आते हैं तो आपराधिक गतिविधियों को इसमें नहीं लेंगे, बल्कि अगर राजनीतिक रूप से किसी गतिविधि में आ, ये लोग शामिल हैं तो उसकी कुछ सीमाएं इसके तहत बनाई गई थी। तो ट्रेड यूनियन अधिनियम आपने देखा था कि हड़ताल वगैरह अगर कोई कर रहा है तो हड़ताल नहीं करने देना, उसको रोक देना है, तो क्योंकि ये राजनीति से जुड़ गया है तो ये राजनीतिक गतिविधियों को इसमें परिधि में ला रहा है, आपराधिक गतिविधियों के लिए इसमें प्रावधान नहीं है। दूसरा जो कह रहा है इस अधिनियम के आधार पर मेरठ षड्यंत्र मामले में गिरफ्तारी की गई थी, तो ये भी आपका सही नहीं है। क्योंकि आप सभी को पता होगा कि मार्च उन्नीस सौ उनतीस में सरकार ने मेरठ षड्यंत्र जो मामला है ये जो है श्रमिक विवाद अधिनियम और जो नागरिक सुरक्षा अध्यादेश के आधार पर जो है इकतीस श्रमिक नेताओं की बंदी बनाई बनाई गई थी और ये उनको क्या किया गया था, सज़ा दी गई थी, लगभग साढ़े तीन साल की उनको सज़ा दी गई थी। और इसलिए आप देखेंगे यहाँ पे जो कह रहा है ना कि मेरठ षड्यंत्र मामले की गिरफ्तारी इस अधिनियम के तहत नहीं किया गया है, बल्कि किस अधिनियम के तहत किया गया है? तो श्रम विवाद अधिनियम और नागरिक सुरक्षा अध्यादेश के तहत किया गया है, ये चीज़ भी याद रखिएगा। तो आपका जो ट्रेड यूनियन है ये हड़तालों को रोकने के लिए लाया गया था। बाकी मैंने आपसे कहा था कि एक पब्लिक सेफ्टी बिल भी आई थी और एक आपका श्रम विवाद अधिनियम भी है। नागरिक सुरक्षा जो बिल है इसी को सेफ्टी बिल कहा जाता है, जिसके तहत इनकी जो है गिरफ्तारी की गई है। तो याद रखेंगे यहाँ ट्रेड यूनियन अधिनियम 1926 के तहत जो आपके एक तरीके से कि आपराधिक गतिविधियाँ हैं उनको नहीं लिया गया है। साथ ही मेरठ षड्यंत्र जो मामले हैं ये भी इसके तहत नहीं आए हैं, बल्कि इस पब्लिक सेफ्टी बिल के तहत लाए गए हैं। तो इसलिए आपके दोनों बातें जो हैं ये गलत हैं। ये इतनी बारीकी से अगर ध्यान नहीं देंगे तो गलत हो जाएगा। बहुत ज़्यादा आपको बारीकी से ध्यान देना है कि कौन सी मतलब जो है गलती किसके तहत आ रहा है। कैबिनेट मिशन योजना के बारे में क्या सही नहीं है, कैबिनेट मिशन योजना के बारे में क्या सत्य नहीं है, आपको ये बताना है। कह रहा है इसमें एक संपूर्ण पाकिस्तान की मांग को स्वीकार कर लिया। दूसरा, प्रांतों को पूर्ण स्वायत्तता तथा अवशिष्ट शक्तियाँ जो है वो प्रांतों को पूर्ण स्वायत्तता तथा अवशिष्ट शक्तियाँ प्राप्त होनी थी। तीसरा कह रहा है प्रांत, खंड तथा संघ स्तर पर त्रिस्तरीय कार्यकारिणी एवं विधायिका। और चौथा कह रहा है कि आ, सभी बातें गलत हैं, कोई भी सही नहीं है। आपको बताना है क्या है जो सही नहीं है। जो सही नहीं है वो आप लोगों को बिल्कुल पता होगा, सिंपल सी बात है। बार बार मैं आ, ये क्वेश्चन करवा चुकी हूँ कि कैबिनेट मिशन ने पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार कर दिया था, ये आपका सत्य नहीं है। और आपका दूसरा तो बिल्कुल सही है कि प्रांतों को पूर्ण स्वायत्तता, अवशिष्ट शक्तियाँ भी प्राप्त होनी चाहिए, ये बात तो हुई थी, इसलिए सही हो गया। और आपका ये सही हो गया तो आपका तीसरा भी सही हो गया, केवल और केवल आपका पहला जो है ये गलत हो गया है। प्रांत, खंड तथा संघ स्तर पर त्रिस्तरीय कार्यकारिणी की जो है विभाजन की बात इसमें किया गया था, ये तो सही है। अगला है वर्ष 1946 से वर्ष 1947 के बीच अंतरिम सरकार के मंत्रियों के संदर्भ में कौन सा युग्म है जो सही सुमेलित है? पहला कह रहा है जवाहरलाल नेहरू गृह मंत्रालय, क्या इनके अधीन था? कह रहा है वल्लभ भाई पटेल को रक्षा मंत्रालय मिला था। तीसरा कह रहा है राजेंद्र प्रसाद को कृषि एवं खाद्य मंत्रालय मिला था। और चौथा कह रहा है सी राजगोपालाचारी को श्रम मंत्रालय दिया गया था। आपको बताना है कौन सा है जो आपका सही सुमेलित है। और ये भी एग्जाम में बार बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट देना है उत्तर। क्या है जो आपका सही सुमेलित है? तो याद रखेंगे केवल और केवल आपका तीसरा सही है, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू को विदेश मामला मिला हुआ था, उन्हें विदेशी मामले का देखना था, इसके अलावा कार्यकारी परिषद भी उनको देखना था और राष्ट्रमंडल भी देखना था।
जो आपके वल्लभ भाई पटेल हैं, इनको गृह मंत्रालय मिला था, सूचना और प्रसारण मंत्रालय भी मिला था। और जो आपके राजगोपालाचारी हैं, इन्हें शिक्षा मंत्री बनाया गया था। और राजेंद्र प्रसाद को कृषि और खाद्य मंत्रालय दिया गया था, ये तो बिल्कुल ही सही है। जगजीवन राम को श्रम मंत्रालय दिया गया था। तो आपका ये क्या हो गए हैं, ये आपके सही नहीं है, सब गलत हो गए हैं। ये याद रखिएगा बच्चा लोग, वल्लभ भाई पटेल को गृह मंत्रालय दिया गया था, सूचना प्रसारण मंत्रालय दिया गया था, जवाहरलाल नेहरू को विदेश मंत्रालय और इसके अलावा राष्ट्रमंडल मंत्रालय दिया गया था, जगजीवन राम को श्रम मंत्रालय दिया गया था, राजेंद्र प्रसाद को कृषि और खाद्य मंत्रालय दिया गया था, गोपा राजगोपालाचारी को शिक्षा मंत्रालय दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काफ़ी आसान है। निम्न में से किस समूह को वर्ष 1932 के सांप्रदायिक पंचायत में पृथक निर्वाचन क्षेत्र प्रदान नहीं किया गया था? 1932 के पूना पैक्ट के तहत, सॉरी, सांप्रदायिक पंचायत के तहत कौन सा है जो शामिल नहीं है? बाकी सभी हो जाएंगे। मुसलमान हैं, यूरोपीय हैं, सिख हैं, जैन हैं। फटाफट उत्तर दीजिएगा, कौन उसमें शामिल नहीं है? और ये भी आपके लिए काफ़ी बेहतरीन प्रश्न है, फटाफट देंगे उत्तर, क्या है जो इसमें शामिल नहीं है? तो याद रखेंगे बच्चा लोग, आ, जो है मुसलमान, यूरोपीय, सिख, भारतीय ईसाई हो गए, एंग्लो इंडियंस हो गए, दलित वर्ग हो गए, इन सभी को जो है, और यहाँ तक कि कुछ सीटें मराठों को भी पृथक से दिया गया था, लेकिन जैनियों के लिए सांप्रदायिक पंचायत के तहत इस तरह का कोई प्रावधान नहीं किया गया था, इसलिए आपका तीसरा मतलब लास्ट यानी कि चौथा सही नहीं है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई? फटाफट दीजिए उत्तर। ये सारी चीज़ें पढ़ा चुकी हूँ, सबका ईयर आपको पता है। पहला, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन आर्मी की स्थापना। दूसरा, क्रांतिकारी द्वारा सैंडर्स की हत्या। तीसरा, सूर्य सेन और उनके सहयोगियों द्वारा चटगांव शस्त्रागार का छापामार। और चौथा, ब्रिटिश सरकार द्वारा भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी। बताएंगे बच्चा लोग, बहुत ही शानदार प्रश्न, सबका ईयर बताना है और सब पढ़ा चुकी हूँ, तो आप लोगों को ये गलत नहीं करना है। तो इसमें आपको पता होगा हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में कानपुर में किया गया था। और जो सैंडर्स की हत्या है ये आप सभी को पता है 1928 की घटना है, ये 1928 में सैंडर्स की हत्या हुई है। सूर्य सेन का जो चटगांव का हुआ था हमला, ये आपका 1930 की घटना है। और भगत सिंह को जो फांसी हुई है ये आपको पता होगा 23 मार्च 1931 में हुई थी। तो इस हिसाब से आपका कौन सा है जो सही हो जाएगा? तो आप सभी को पता है कि आपका पहला ऑप्शन जो है ये बिल्कुल ही सत्य हो जाएगा। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस के संदर्भ में कौन सा कथन है जो सत्य है? चितरंजन दास सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु थे। दूसरा, वर्ष 1940 में उन्होंने रामगढ़ में एक समझौता विरोधी सम्मेलन का आयोजन किया। तीसरा, सुभाष चंद्र बोस ने जर्मनी के फ्री इंडिया सेंटर से जय हिंद का प्रख्यात नारा दिया। और चौथा, सभी बातें सत्य हैं।
चलिए बच्चा लोग फटाफट उत्तर दे दीजिए, जो आपके सुभाष चंद्र बोस हैं इनके बारे में कौन सी बात है जो आपका सही हो जाएगा। और ये क्वेश्चन भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनके राजनीतिक गुरु कौन थे, निश्चित ही बच्चा लोग याद रखिएगा। आपकी सारी बातें बिल्कुल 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 सही है और ये सारी बातें याद रहे। चित्तरंजन दास उनके राजनीतिक गुरु हैं और 1940 में उन्होंने रामगढ़ में एक समझौता विरोधी सम्मेलन भी किया था और जर्मनी में फ्री इंडिया सेंटर से जय हिंद का नारा भी सबसे पहले उन्होंने ही दिया था। इसलिए ये बातें आप लोगों को बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। वर्ष 1923 में चुनाव के लिए आ, के लिए जारी किए गए स्वराजवादी घोषणा पत्र में निम्नलिखित में से किन बिंदुओं को रेखांकित किया गया था? जब 1923 के चुनाव के लिए जारी किए गए स्वराज पार्टी का घोषणा पत्र था तो इनमें से किस बिंदु को रेखांकित किया था उन्होंने? पहला कह रहा है स्वराजवादियों की परिषदों में राज राष्ट्रवादियों की स्वशासन की मांग को प्रस्तुत करना। कहला स्वराजवादियों को परिषदों में राष्ट्रवादियों की स्वशासन की मांग को प्रस्तुत करना था। दूसरा, मांग की अस्वीकृति की स्थिति में स्वराजवादियों को जनसंघर्ष के लिए परिषद का त्याग करना था। तीसरा कह रहा दोनों बातें सही हैं। और चौथा कह रहा है कि कोई भी सही नहीं है। बताएंगे 1923 के लिए जारी किए गए स्वराजवादियों के घोषणा पत्र में कौन सी बातें जो रेखांकित की गई थी। और ये भी आपके लिए बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, याद रखेंगे। आपका क्या सही है? केवल और केवल आपका पहला सही है। स्वराजवादियों को परिषदों में राष्ट्रवादियों की स्वशासन की मांग को प्रस्तुत करना था। दूसरा क्यों गलत है? यहाँ उन्होंने कहा यदि उनकी मांग को स्वीकार नहीं किया जाता है तो वे परिषदों के भीतर ही एक समान और निरंतर अवरोध की नीति अपनाने का निर्णय लिया उन्होंने कि एक समान और निरंतर अवरोध उत्पन्न करेंगे हम परिषदों में अगर हमारी बात को नहीं माना जाएगा। वहाँ से त्याग पत्र देने की बात उन्होंने नहीं की, क्योंकि उनको पता था उनके त्याग पत्र देने से कोई मतलब जो है फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि वहाँ उपस्थित रह के अवरोध उत्पन्न करेंगे तो शायद सरकार उनकी बात सुन ले। आज का लास्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संदर्भ में कौन सा कथन है जो सही है? पहला कह रहा है योगेश चंद्र चटर्जी, राम प्रसाद बिस्मिल और सूर्य सेन एच आर ए के संस्थापक थे। दूसरा कह रहा है संयुक्त राज्य भारत के संघ गणराज्य की स्थापना की। तीसरा कह रहा है कि दोनों बातें सही हैं और चौथा कह रहा है कि कोई भी सही नहीं है। क्या सत्य है ये आपको बताना है और ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बच्चा लोग फटाफट उत्तर दीजिएगा, फटाफट उत्तर दीजिए क्या है जो आपका सही हो जाएगा।
तो यहाँ पे आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, केवल और केवल आपका दूसरा सही है, पहला गलत है। पहला क्यों गलत है? एच आर ए की जो स्थापना है ये अक्टूबर 1924 में कानपुर में किया गया था, जिसमें राम प्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी, सचिन सान्याल ये लोग शामिल जो है आ, कह रहा है कि शामिल थे। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि आपके सूर्य सेन, सूर्य सेन यहाँ जो है ये आप देखेंगे सूर्य सेन के बारे में कह रहा है कि कानपुर में स्थापना हुई है जिसमें सूर्य सेन को शामिल नहीं कर रहा है, इसलिए आपका सही नहीं है। कह रहा है कि इसमें आपके सूर्य सेन नहीं है, यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन में सूर्य सेन नहीं है। सूर्य सेन को मैंने आपको बताया था कि सूर्य सेन ने अलग जो है संगठन की स्थापना की थी, तो इसलिए आप ये याद रखिएगा हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन में आपके जो सूर्य सेन है ये नहीं है, बल्कि इसमें योगेश चंद्र चटर्जी हैं, राम प्रसाद बिस्मिल हैं और सचिन सान्याल हैं, इसलिए आपका ये गलत हो गया। दूसरा क्यों गलत है? दूसरा इसलिए गलत है बच्चा लोग क्योंकि सॉरी दूसरा तो सही है, गलत कह रही हूँ, दूसरा बिल्कुल सही है कि ये जो संगठन है इनका जो मुख्य उद्देश्य है वो सरकार के खिलाफ जो है आंदोलन करना था, उसको उखाड़ फेंकना था, और इसके लिए इन्होंने संघीय गणराज्य की स्थापना करने के बारे में भी सोचा है। तो आपका दूसरा सही है, पहला सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सूर्य सेन को लेकर के आ गए हैं, इस वजह से सूर्य सेन के आने की वजह से ये गलत हो गया। यहाँ पे सूर्य सेन ना होते तो फिर ये दिक्कत नहीं था, सही हो जाता। सूर्य सेन तो अलग संगठन से जुड़े हैं। अगर आपको याद है तो कमेंट कीजिएगा कि सूर्य सेन के संगठन का क्या नाम था। आप लोग पढ़ चुके हैं, आप लोग बिल्कुल सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं, तो आप लोगों को याद होना चाहिए कि उन्होंने कौन से संगठन की स्थापना की जिसकी मदद से उन्होंने का, जो है काकोरी कांड को अंजाम दिया था। तो उम्मीद है बच्चा लोग क्लास अच्छा लगा होगा। क्वेश्चन काफ़ी गूढ़ है, आप लोगों को समझाते समझाते कभी-कभी तो मेरा भी दिमाग जो है स्किप करने लगता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग मेहनत करें और अच्छे से अच्छा जो है परफॉर्मेंस दें, जल्दी से सिलेक्शन दें और अपनी मेहनत को बढ़ाते रहें। आप लोग का मेहनत जब देखता है, परफॉर्मेंस अच्छा आता है तो मुझे भी एनर्जी मिलती है, और जब आप लोग लूज़ पड़ते हैं तो टेंशन होने लगता है कि मेरे बच्चों का क्या होगा। तो याद रखेंगे बच्चा लोग, आप सभी को बहुत मेहनत करना है। और अब हम लोग जो है नेक्स्ट डे मिलेंगे ऐसे ही क्वेश्चन के साथ। Thank you, thank you so much.